The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। उत्तर प्रदेश में यूपी टेट का पेपर निरस्त कर दिया गया है और ये उत्तर प्रदेश के लिए बहुत ही शर्मनाक स्थिति है, योगी सरकार के लिए बहुत ही शर्म की स्थिति है कि इतना बड़ा पेपर जिसमें लगभग लगभग पूरा उत्तर प्रदेश भाग लेने वाला था, आपके लगभग 30 लाख स्टूडेंट भाग लेने वाले थे, उसके साथ उनके माता पिता भी जाते हैं पेपर दिलाने के लिए, तो एक व्यक्ति के साथ कम से कम एक व्यक्ति रहता है पेपर दिलाने में, तो इतनी बड़ी भाग धूप जो हो रही थी वो पूरी तरह से निरस्त हो गया, पूरा प्रशासन फेल हो गया, पूरा पुलिस डिपार्टमेंट फेल हो गया, एसटीएफ वाले पता नहीं क्या कर रहे थे, अपने नाम के आगे तो बहुत बड़ा बड़े तीर ऐसे लगाते हैं कि जैसे, जैसे उन्होंने बहुत बड़ा काम किया है, और उनके नाक के नीचे इतना बड़ा गिरोह सक्रिय था जिसने पूरा पेपर आउट करवा दिया। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कुछ समझ में तो आ नहीं रहा है, लेकिन चलिए हम लोग हैं कुछ जो खबरें निकल के आ रही हैं कि आपका जो पेपर है वो किस प्रकार से लीक हुआ, कहाँ से लीक हुआ, कौन-कौन इसमें इन्वॉल्व हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं पेपर जो लीक हुआ है उसका जो तार है सचिवालय से ही जुड़ा हुआ है, यानी कि जो आपके उत्तर प्रदेश के बड़े-बड़े अधिकारी हैं वही पैसा कमाने के लिए पेपर लीक कर रहे हैं। और इसमें दोष किसका दिया जा रहा है, इसमें दोष संविदा कर्मचारी का दिया रहा दिया जा रहा है। तो आप इतना समझिए, कभी भी किसी भी डिपार्टमेंट में, आप लोग भी लगभग हर डिपार्टमेंट के बारे में जानते होंगे, हम भी शिक्षा विभाग में हैं, किसी भी संविदा कर्मचारी की इतनी हिम्मत नहीं होती है कि वो अपने अधिकारी के बगैर कुछ काम कर सके। तो यहाँ पर सारा दोष तो संविदा कर्मचारी को ही दिया गया है, लेकिन मेरा ये मानना है कि इसमें बड़े-बड़े अधिकारी इन्वॉल्व हैं जिन्होंने पेपर लाखों रुपए में बेचा है। चलिए इस खबर को हम लोग पढ़ते हैं। टीटी पेपर लीक के तार सचिवालय से जुड़े हैं जुड़े हैं। सचिवालय में संविदा पर तैनात कर्मचारी इस गिरोह में सक्रिय सदस्य हैं। इसके अलावा गिरफ्तार एक सदस्य के पास में सचिवालय के खाद्य और रसद विभाग का पहचान पत्र और अन्य पास मिले हुए हैं। अभी हम लोग यहाँ पे देखेंगे किन किन जिले के लोगों ने यहाँ पर नाम रोशन किया है। जैसे कि मेरा गृह जनपद अम्बेडकर नगर है और हम अयोध्या में रहते हैं, तो अपना जो जनपद है अयोध्या में है, तो अयोध्या के लोग भी गिरफ्तार हैं। जैसे कि एसटीएफ ने जो गिरफ्तार किया है उसमें जो हमारे डिप्टी एसपी साहब हैं धर्मेंद्र शाही, उन्होंने बताया है कि चार लोग मेन हैं, चार लोग जो हैं गिरफ्तार किए गए हैं वो मेन हैं, जो कि झांसी का नाम उन्होंने रोशन किया। किस किन्होंने रोशन किया भैया? अनुराग देश ने। अंबेडकर नगर सब लोग जानते हैं, आजकल बहुत कुख्यात हो रहा है। अंबेडकर नगर का नाम किसने रोशन किया है? फौजदार वर्मा उर्फ विकास ने अंबेडकर नगर का नाम रोशन किया है। अयोध्या कपासी का नाम किसने रो, रोशन किया भैया? कौशलेंद्र प्रताप राय। ये अपने अपने ज़िले के धुरंधर लोग हैं जो नाम यहाँ पर ले रहे हैं। और झांसी का पुनः नाम रोशन किया है चंदू वर्मा ने। तो ये महारथी लोग हैं, ऐसे महारथी जिन्होंने पूरे उत्तर प्रदेश को हिला दिया है। आगे पढ़ते हैं, अयोध्या के कौशलेंद्र राय के पास टीम के कई कई अहम दस्तावेज बरामद थे। ये जो अयोध्या के कौशलेंद्र राय हैं ये बहुत शातिर खिलाड़ी हैं, सचिवालय में तैनात इनके तैनात हैं कि नहीं है ये तो नहीं पता, लेकिन सचिवालय से इनकी आईडी प्राप्त हुई है और कहाँ पे सचिवालय के पास खाद्य और रसद विभाग का पहचान पत्र मिला। अब ये फर्जी है या असली है पता नहीं है, ये वहाँ पर काम करते हैं कि, कि इन्होंने फर्जी बना रखा है। ठीक है, तो बहुत लंबी कहानी है भैया, बहुत लंबा घोटाला चल रहा है। चलिए थोड़ा सा आगे हम लोग बढ़ते हैं। एसटीएफ के अधिकारी के मुताबिक कौशलेंद्र के पास से बरामद कागजात में ज़्यादातर फर्जी हैं, उनको जांच के लिए भेजा गया है। कौशलेंद्र से पूछताछ के दौरान यह बात कबूली है कि उसने खुद के फर्जी तरीके से सचिवालय का पहचान पत्र बनवाया है। अब ये फर्जी है या क्या है वो तो भगवान ही जाने, लेकिन एसटीएफ कह रहा है कि फर्जी है। इस खबर को हम लोग पूरा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। कैसे कहाँ छापे मारे गए, कैसे क्या हुआ, इसको आप आराम से धीरे धीरे पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पूरे उत्तर प्रदेश के मुख पर तो इन लोगों ने कालिख लगा ही दिया है, हजारों लाखों अभ्यर्थियों का भविष्य चौपट कर दिया है। एक पेपर देना का एक जुनून होता है, एक जज्बा होता है कि आज मेरा पेपर है, मैं पेपर देने जा रहा हूँ, और उस सारी चीज़ों को इन्होंने ध्वस्त कर दिया है। झांसी के एक ऋषि, सबसे पहले किसका नाम आ रहा है भैया, झांसी के एक और महान शख्स हैं जिनका नाम है ऋषि शर्मा। इन्होंने किया था पेपर लीक। अब कैसे किया था इसको ध्यान दीजिए। एसटीएफ के अधिकारी के मुताबिक टीटी पेपर लीक कराने में सबसे अहम भूमिका झांसी के रहने वाले ऋषि शर्मा ने निभाई है। उसी ने सबसे पहले पेपर को लीक किया है, तो उन्होंने सबसे पहले पेपर को लीक किया, ये कहा जा रहा है एसटीएफ के अनुसार। ठीक है, एसटीएफ आधा झूठ भी बोलता है, ये भी बस बात समझ लीजिए। जो लोग गिरफ्तार किए जाते हैं वो मेन चेहरे नहीं होते हैं, प्यादे होते हैं। जो मेन होते हैं उन्हें कभी पकड़ा ही नहीं जाता है। ठीक है, संभावित ठिकानों पर दबिश दी लेकिन हाथ में लगा कुछ नहीं। जानकारी हाँ चलिए इसके आगे कुछ नहीं करते हम लोग, पूरा डिटेल में पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है, वही सारी चीज़ें लिखी गई हैं जो हम लोग जानते हैं। अब सचिवालय का एक व्हाट्सएप ग्रुप ग्रुप बना था। ये जो अयोध्या के कौशलेंद्र राय हैं, इन्होंने क्या किया था, सचिवालय के एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया था और अपने आप को वहाँ पर अधिकारी के रूप में प्रेजेंट करते थे। यहाँ पर देखिए कहीं लिखा होगा, जिसमें लगभग सचिवालय के अनेक कर्मचारियों के नंबर थे और खुद का सहायक अधिकारी, जो सहायक अधिकारी के रूप में अपने आप को सबके सामने प्रेजेंट करते थे, और इन्होंने कौशलेंद्र राय ने ही पेपर को आउट करवाया था। ये अयोध्या के महान शख्स हैं, इन्हें तो भारत रत्न देना चाहिए। ठीक है, तो ये भैया पूरी कहानी थी जो आपके पेपर लीक से जुड़ी हुई सारी चीज़ें हुई हैं। आप सभी लोग जानते हैं, मुझसे ज़्यादा जानकारी आप लोगों के पास में है। आपके पास क्या हो रहा है, आप लोगों के पास जो आसपास के लोग हैं उन्हें पेपर मिला नहीं मिला, कितने मिला, और सबसे शर्मनाक बात है कि पेपर फ्री में बट रहा है। पेपर मतलब यूपी टेट की कोई इज्जत ही नहीं रह गई है, यूपी टेट का पेपर फ्री में बांटा जा रहा है पूरे उत्तर प्रदेश में। अब इसके अलावा हम क्या कहें, मन बहुत ही व्यथित है और पेपर इस तरह से आउट तो नहीं होना चाहिए था, लेकिन चलिए हम लोग फिर किसी वीडियो में इस बारे में चर्चा करेंगे। ये पूरी कहानी थी जो आप लोगों ने पढ़ा है कि पेपर किस प्रकार से निकला, किस प्रकार से आउट हुआ, कौन-कौन से जुड़े हुए हैं। तो इसको देखकर, इसको पढ़कर आप समझ सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के बड़े-बड़े पदों पर बैठे हुए लोग सिर्फ रुपया कमाने के लिए पेपर को आउट करा रहे हैं। यहाँ पर जो दोष दिया जा रहा है, जो प्राइवेट लोग होते हैं, संविदा कर्मचारी होते हैं या दूसरे लोग होते हैं, उन्हें ही दोष दिया जा रहा है, जबकि ऐसा नहीं है कि बिना किसी अधिकारी के कोई भी संविदा कर्मचारी की इतनी हिम्मत नहीं होती है कि वो एक कागज़ भी कार्यालय से उठा सके। पेपर आउट करना तो बहुत बड़ी बात है। अब एसटीएफ देखना ये है कि एसटीएफ जो है किसी बड़े अधिकारी को गिरफ्तार करता है अथवा नहीं करता है, या छोटे-मोटे ये लल्लू पंजू लोगों को गिरफ्तार करके ही वाही वाही लूट लेता है। चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी वीडियो लेक्चर में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और कमेंट करके नीचे ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है पेपर के तार किस किस से जुड़े हुए हैं।